नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's Corner में।
सर्दियों में अक्सर हम इस कोशिश में लगे रहते हैं कि कौन सा ऐसा चीज़ खाएँ जिससे हमारे शरीर में गर्माहट रहे या फिर हेल्दी रहे। उसमें से एक अंडा का भी सेवन बहुत ज़्यादा किया जाता है और इस मौसम में पालक भी बहुत अच्छे आते हैं। इसलिए आज मैं लेके आई हूँ palak anda curry की रेसिपी फ्रेंड, जिसका टेस्ट बहुत ही यूनिक होने के साथ साथ बहुत ही टेस्टी होता है और बनाना काफ़ी आसान होता है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं फ्रेंड्स आज का ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी अण्डा करी की रेसिपी। इस रेसिपी को बनाने के लिए एक बर्तन में दो बड़े ग्लास पानी को गर्म कर लेंगे फ्रेंड्स। पानी अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें ऐड करेंगे पालक। तो मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पालक को अच्छे से तोड़ के साफ़ करके धो के ले लिया है। पालक को थोड़े डंठल के साथ ही लेंगे क्योंकि इसके डंठल काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, अच्छे से गल जाते हैं। साथ ही थोड़ा सा हरा धनिया ले लेंगे तो इसका प्योरी बनाने में धनिया का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे ढक के एक अच्छा सा उबाल आने देंगे हाई फ्लेम पर। एक अच्छा सा उबाल आने के बाद पालक को अच्छे से इस उबलते हुए पानी में डिप कर देंगे और एक दो मिनट रखने के बाद इसे हम लोग फटाफट निकाल के इसे ठंडा पानी में ऐड करेंगे। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और उसको निकाल के ठंडे पानी में डिप करते हैं ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाए। इससे जो पालक का न्यूट्रिशन होता है या फिर कलर होता है वो सेव हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए सारे पालक को मैंने डिप कर लिया है और एक दो मिनट रखने के बाद इस पालक को इस ठंडे पानी से निकाल के मिक्सी के जार में लेके इसका फ़ाइन प्योरी बना के रेडी कर लेंगे। तो पानी को हम बहुत ज़्यादा नहीं निचोड़ेंगे और यदि ज़्यादा निचोड़ दिया तो फिर ऊपर से थोड़ा पानी डाल के इसको पीस लेंगे। तो ये पालक की प्योरी रेडी है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे मैंने छः उबले हुए अंडे ले लिए हैं और इसमें अब हम फॉक की मदद से थोड़ा थोड़ा प्रिक कर लेंगे, यानी कि इस तरह से होल बना लेंगे, या फिर आप चाकू से भी थोड़ा थोड़ा कट लगा सकते हैं कहीं कहीं।
इससे क्या होगा, जो भी ग्रेवी का फ्लेवर होगा वो अंडों के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो यहाँ अंडे हमारे तैयार हैं होल होके। अब इसमें थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च और एक छोटा चम्मच जैसा तेल डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो बोल को ही उठा के इस तरह से हिला ले तो ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। उसके लिए कढ़ाई गर्म करके यहाँ पे तेल गर्म करेंगे। तो यहाँ लगभग आधा कप मैंने सरसों का तेल ले लिया है। आप जो भी तेल खाते हो वो यूज कर सकते हैं, बट इस रेसिपी के लिए सरसों का तेल बहुत ही परफेक्ट होता है, काफ़ी टेस्टी बनता है। अब सारे अंडों को इस तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक इसमें थोड़ा सा कलर ना आ जाए और अंडों के ऊपर एक अच्छा सा क्रिस्पी लेयर ना आ जाए। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा। बीच बीच में पलटते हुए इसको क्रिस्पी कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे अंडे हमारे फ्राई होकर रेडी है। बहुत ही अच्छा सा लेयर इसके ऊपर आ गया है। तो सारे अंडे को निकाल के साइड में रख देते हैं और फिर उस तेल में थोड़े से खड़े गरम मसाले ऐड कर लेंगे। उसमें से है एक तेज़पत्ता, आधी छोटी चम्मच जीरा, दो से तीन लौंग, एक छोटी इलायची और थोड़ी सी दालचीनी। और इसके साथ ही दो लाल मिर्च ले लेंगे और इन मसालों को थोड़ी सेकंड के लिए भून लेंगे। मसाले अच्छे से भून जाए उसके बाद इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ ऐड करके इसको भी ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। प्याज अच्छे से भून जाए उसके बाद डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट।
और इसको भी हम लोग इस तेल में अच्छे से भून लेंगे। मसालों को भूनते समय हमेशा फ्लेम का ध्यान रखेंगे, लो टू मीडियम पे रखेंगे, नहीं तो मसाले जल जाएँगे। अब इसमें सूखे मसालों में एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और एक छोटी चम्मच काली मिर्च जीरा का पाउडर और थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाले जले नहीं। और इन मसालों को एक दो मिनट के लिए हम लो टू मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। मसालों से जब तेल सेपरेट हो जाएगा तब तक इसे अच्छे से भून लेते हैं। तो देखिए मसालों का कलर बहुत अच्छा आ गया है, तेल भी छूटने लग गया है। इस स्टेज पे अब हम लोग टमाटर की प्योरी डालेंगे। तो जितना प्याज लेना है उसकी डबल क्वांटिटी में टमाटर लेना है, तभी इस ग्रेवी का अच्छा टेस्ट आता है। तो एक बड़े साइज़ का प्याज मैंने लिया था, इसलिए दो बड़े साइज़ के टमाटर को फाइन मैंने पीस के तैयार कर लिया इस तरह से प्योरी। उसको ऐड करके अब हमें अच्छे से पकाना होता है। टमाटर को जब तक अच्छे से नहीं पकेगा ग्रेवी का अच्छा टेस्ट नहीं आता है। तो टमाटर को मिक्स कर लेते हैं और इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लेते हैं और नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम चार से पाँच मिनट के लिए पकाएँगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो शुरू में इसे एक दो बार ढक के पका ले, बीच में चलाते ज़रूर रहेंगे। और यहाँ पे लगभग दो से तीन मिनट के बाद देखिए ढक्कन मैं हटा रही हूँ, ये तेल थोड़ी थोड़ी सी ऊपर आ रही है, लेकिन ये अभी पूरी तरह से अच्छे से भुनी नहीं है, पक गई है, लेकिन इसे हमें अच्छे से भुनना है जब तक कि इसमें से तेल सेपरेट ना हो जाए। और यहाँ पे देखिए लगभग चार पाँच मिनट के बाद तेल किनारों से अलग होने लगे हैं, यानी कि ये मसाला बिल्कुल रेडी है। तो इस स्टेज पे अब हम लोग पालक की प्योरी डालेंगे जो हमने बना के रखी थी। तो सारे को हम लोग इस स्टेज पे डाल देते हैं और जार को भी धो धो के थोड़ा सा इसमें डाल लेंगे ताकि वो वेस्ट ना हो और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इस पालक को हमें इसमें तीन से चार मिनट के लिए पकाना है इस मसाले में, ताकि जो पालक का कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाए। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और ढक के हम यहाँ पे तीन से चार मिनट के लिए पका लेते हैं लो फ्लेम पे। तीन से चार मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि पालक का जो कलर है वो काफ़ी हद तक चेंज हो गया है और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स भी हो गया है। तो इस स्टेज पे अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें थोड़े से मसाले और ऐड करेंगे इसको और इसके टेस्ट को और ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी मैं डाल रही हूँ, उसको तवा में गर्म करके क्रश करके ले लिया है और थोड़ा सा गरम मसाला डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और इस स्टेज पे हम लोग अब अंडे को ऐड करेंगे। तो ये रेसिपी बहुत ही इजी है फ्रेंड, जैसे हम लोग अण्डा करी बनाते हैं बस उसमें पालक की प्योरी ऐड करना है, थोड़े से मसाले का हेर फेर है, लेकिन बहुत ही अलग सा बहुत ही यूनिक टेस्ट आता है। तो इस सीज़न इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, आपके फैमिली आप जिसको भी खिलाएंगे वो इसका स्वाद कभी नहीं भूल पाएंगे। यहाँ पे थोड़ा सा मैं पानी ऐड कर दे रही हूँ, इसकी ग्रेवी बहुत ही पतली नहीं रहती है और बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं रहती है। तो मैंने बिल्कुल एक चौथाई कप जैसा पानी डाला है और इसको हम लोग चार से पाँच मिनट और पका लेंगे लो फ्लेम पे, ताकि अंडे जो है सारा ग्रेवी का जो टेस्ट है वो फ्लेवर है अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले।
चार से पाँच मिनट के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ग्रेवी का कलर, टेक्सचर और खुशबू बहुत ही अच्छा हो गया है और तेल भी बहुत हद तक सेपरेट हो गया है। तो ये हमारी palak anda curry बनके बिल्कुल रेडी है फ्रेंड्स सर्व करने के लिए। तो यहाँ पे एक बार मिक्स कर लेते हैं, फ्लेम को यहाँ बंद कर देते हैं और ढक के मैं दस मिनट छोड़ती हूँ हर सब्जी को ताकि वो अच्छे से रिलैक्स करे, उसके बाद ही सर्व करे तो सब्जी का अच्छा सा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे ढक के मैं छोड़ देती हूँ और 10 मिनट के बाद गर्मा गर्म इसे किसी पूड़ी, पराठे, नान या फिर चावल के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और काफ़ी हेल्दी भी है। तो इन कड़कड़ाती ठंड में इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको आपकी फैमिली को ये बहुत पसंद आने वाली है। वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स प्लीज़ कमेंट में अपना कीमती फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। और मुझे आप फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना नहीं भूलिएगा, दोनों का आईडी sangeeta's corner है। आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं इसी तरह की नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, thank you.